दोस्तों, इस टीवी को अच्छे से देखिए कि इसके अंदर लाइन देने के बाद पिक्चर नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन ये स्टैंड बाय से रिलीज हो रहा है। इसका मतलब backlight ड्राइवर या तो backlight सेक्शन का फॉल्ट है। तो आज मैं आपके सामने इस टीवी को repair करूंगा लाइव और देखिएगा कि इस टीवी के अंदर क्या खराब निकलते हैं। और बहुत सारे लोगों को मानना यह है कि अगर किसी भी टीवी के अंदर backlight खराब हो जाए तो उसके अंदर हम कोई भी स्टिक लगा देंगे तो चले जाएंगे। लेकिन मैं आपको एक नया चीज़ सिखाना चाहूँगा इस वीडियो के अंदर और दिखाना भी चाहूँगा कि किसी भी टीवी का जब backlight खराब हो जाती है तो बहुत सारे टेक्नीशियन क्या करते हैं कि कोई भी मार्केट से लेकर आते हैं, उसके बाद इसके अंदर backlight डाल देते हैं। और backlight डालने के बाद क्या होता है कि एक दो दो दिन, दस दिन, बीस दिन, पंद्रह दिन इस तरीके से चलते हैं और फिर से वो खराब हो जाती है। ऐसा जो सिचुएशन तब आती है जब आप बिना सोचे समझ के backlight को लगा दोगे, उस समय आपका काफी सारे पैसा भी बर्बाद हो जाती है और कस्टमर का भी उतना ज्यादा सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता है। क्योंकि अगर आप किसी भी कस्टमर को आप टीवी repair करके दोगे, उसके बाद अगर पंद्रह दिन दस दिन बाद बाद खराब हो जाए तो आपका रेपुटेशन क्या रह जाएगा कस्टमर के साथ। इसीलिए इस वीडियो को आप, आप आखिर तक देखिए, आपको सारे कैलकुलेशन इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि किस टाइप का backlight अगर किसी भी टीवी के अंदर लगा होंगे तो उसके रिलेटेड अगर हम सेम टू सेम मार्केट से backlight स्टिक नहीं मिल रहा है तो हमें कौन सा backlight स्टिक को लगाना पड़ेगा, वो सारी चीज आज के इस वीडियो में आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। तो जब भी हमारे पास कोई भी एलईडी टीवी backlight का इशू लेकर आते हैं तो सबसे पहले हम लोग उसका backlight का वोल्टेज चेक करता हूं, जो कि आप यहां पे देख सकते हो। मैं अभी जो backlight टेस्टर के जरिए backlight को टेस्ट करने वाला हूं। यहाँ पे कोई भी लोड नहीं ले रहा है, लोड ले भी रहा है तो बहुत ही ज़्यादा ले रही है। तो अब हमारे पास सामने एक ही रास्ता आते हैं कि हमें खोल के देखना पड़ेगा कि इसके पीछे जो backlight लगा हुआ है वो किस कंडीशन में लगा हुआ है। तो अभी देखिए यहाँ पे मैं जब चेक कर रहा हूँ तो हमें तो साफ-साफ यहाँ पे देखने को मिल गया है इसका backlight ही खराब हुआ है, क्योंकि ये टीवी पहली बार हमारे पास ही खोल रहा है लगभग दो साल के बाद। इसलिए इस टाइप का जितने भी टीवीज होते हैं मार्केट से मिलती है, चाहे वो एस एम एल वाला हो, ज़्यादातर एस एम एल वाला ही होते हैं, SALORA हो या कोई कॉस्को कंपनी हो या थॉमसन हो, कोई भी इस टाइप का ब्रांड का टीवी होते हैं तो उसके अंदर backlight ही खराब होती है। जल्दी से मैं इसको खोल के आपको इसका पीछे का जो backlight है उसका जो कंडीशन है वो आपको दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले दो तीन टिप्स मैं आपको देना चाहूँगा सेफ्टी को लेकर। कई बार हम लोग जब खोलता हूँ ना तो बहुत सारे लोगों के पास ये टूट जाती है। क्या टूट जाती है? ये हमारा पैनल, पैनल का कॉर्नर सबसे ज़्यादा टूटती है, इसलिए जब भी आप खोलोगे तो इस टाइप से आपको खोल बहुत ही ध्यानपूर्वक ही खोलना होता है। बहुत सारे अलग अलग टीवी का फ्रेम अलग अलग तरीके से जमा हुआ रहता है। तो हम लोग टीवी का फ्रेम खोलने के बाद जो पैनल होता है चौबीस इंच के ऊपर, उन सारे पैनल्स को हम लोग इस टाइप का टूल के जरिए रिमूव करता हूँ। इस टूल का नाम है पैनल रिमूविंग टूल। अगर आप में से किसी को भी इस टूल को चाहिए नीचे कमेंट करके बताइएगा, आप लोगों के लिए मैं इसको अपने वेबसाइट पर अवेलेबल कराने की कोशिश करूंगा और स्टॉक में भी ले आऊँगा। इसके लिए आपको हमारे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट करना पड़ेगा। व्हाट्सएप नंबर कहाँ से मिलेंगे, आप हमें Deep electronics lab at the rate Gmail dot com पर मेल कीजिए, वहाँ से आपको हमारे व्हाट्सएप नंबर मिल जाएंगे। उसके बाद आपको ये अगर चाहिए पैनल रिमूविंग टूल तो वो आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो देखिए हम मैं पैनल को खोलने के बाद जब इसका backlight को मैं टेस्ट करने जा रहा हूँ तो देखिए backlight का कंडीशन क्या है। Backlight ख़राब हो चुकी है, एक पट्टी तो बिल्कुल पूरा का पूरा ही ख़राब हो चुका है और एक पट्टी में देखिए एक स्टिक में ठीक है, लेकिन हमें इस सिचुएशन में एक स्टिक को नहीं बदलना है। यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या करते हैं जो कि नया नया टेक्नीशियन फील्ड में आते हैं कि अगर उसको एक पट्टी सही मिले यानी कि एक स्टिक सही मिले दूसरा स्टिक ख़राब मिले तो वो क्या करते हैं कि एक को बदल देता है और दूसरे को लगा के रख देता है। ऐसा नहीं करना है दोस्तों, ये ज़्यादातर गलती नया टेक्नीशियन करता है। पुराना टेक्नीशियन को पता होता है कि अगर हम एक नया लगाएंगे एक पुराना लगाएंगे तो ये ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा, ये आठ दस दिन बीस दिन पच्चीस दिन चलेंगे फिर से ख़राब हो जाएंगे, इसलिए आपको नया वाला ही लगाना पड़ेगा। तो इसके अंदर सिक्स एलईडी वाला एलईडी स्टिक लगा हुआ था तो हमने उसको निकाल के same to same ampere, same to same voltage और सेम टू सेम वोल्टेज का एलईडी स्टिक को हमने इसके अंदर लगाया हूँ। उसके बाद क्या करूँगा कि इसका जो कनेक्टर है ना ये सही जगह पे नहीं बैठ रहा था तो हम इसको अलग से मॉडिफाई करके लगाएंगे। इसको हम सीरीज में कनेक्शन करते हैं। तो दो स्टिक यहाँ पे लगा हुआ था, तो जो पॉजिटिव है उस पॉजिटिव का नेगेटिव के साथ जोड़ देंगे और एक स्टिक का, और जो हमारे मदरबोर्ड से पॉजिटिव नेगेटिव आएंगे एक स्टिक के पॉजिटिव के साथ जोड़ देंगे और एक स्टिक को नेगेटिव के साथ जोड़ देंगे। और उसके बाद देखिए कि जब भी हम लोग कोई भी टीवी के अंदर नया स्टिक को डालने जाता हूँ तो वो मतलब रिफ्लेक्टर के साथ सपोर्ट नहीं करता है, तो हम लोगों को ऊपर ही लगाना पड़ता है। अगर हमारा फ्रेम मेटल का हुआ तो हमें नीचे लगाना पड़ेगा, या अगर प्लास्टिक का हुआ तो ऊपर लगा देंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं आएंगे। तो हमने इसके अंदर ऊपर ही लगा दिया हूँ और इसके अंदर जो कनेक्टर के लिए क्लिप दिया हुआ था वो भी काफ़ी अच्छे से अटैच कर दिया है। और उसके बाद हम लोग सारे रिफ्लेक्टर को लगा के आपको पिक्चर दिखाता हूँ कि कितना मस्त आपको पिक्चर देखने को मिलेंगे। हम पैनल रिमूविंग टूल के ज़रिए फिर से पैनल को उठा के इस टीवी के ऊपर हमने रख दिया हूँ। और रखने के बाद हमें कॉर्नर पे विशेष ध्यान में रखना होता है, क्योंकि जब भी हम नया पैनल या backlight को चेंज करने के बाद पुराना पैनल को लगाता हूँ उस समय हमें कॉर्नर पे विशेष ध्यान में रखना होता है, नहीं तो हमारा कॉर्नर टूटने का चांसेस ज़्यादा रहता है सबसे ज़्यादा। अब देखिए इस पैनल रिमूविंग टूल को कैसे निकाला जाता है। इस तरीके से हम थोड़ा सा ऊपर करेंगे और ये टूल आ जाएगा। क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट्स बॉक्स में पूछा था कि इस टूल को लगाने के बाद आप, आप रिमूव कैसे करते हो। बहुत ही सिंपल है दोस्तों। और इसके ऊपर पैनल के ऊपर थोड़ा सा दाग आ चुका है। ये अगर कॉटन से हम रिमूव करेंगे तो ये रिमूव हो जाएगा, तुला से भी करेंगे तो भी हो जाएगा, अगर कपड़े से करेंगे तो भी हो जाएगा। ये साकिंग के वजह से हुआ है। तो अब हम टीवी को उल्टा करेंगे और उल्टा करेंगे करने के बाद सारे जो स्क्रूज है स्क्रूज को लगा देंगे और उसके बाद आपको पिक्चर चला के दिखाता हूँ। यहाँ पे अब मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर मान लीजिए कि हमारे टीवी के अंदर जो backlight स्टिक लगा हुआ है वो सेम टू सेम backlight नहीं मिल रहा है और आपका टीवी का जो फ्रेम है वो प्लास्टिक का है, तो आप क्या कर सकते हो, सबसे नीचे जो रिफ्लेक्टर सीट होता है उस सीट के ऊपर आप backlight को लगा दीजिए। सेम टू सेम एलईडी वाला, यानी कि छः एलईडी का स्टिक लगा हुआ है तो छः एलईडी वाला लगाइए, अगर सात एलईडी का लगा हुआ है तो सात एलईडी का लगाइए। और अगर आपके टीवी के अंदर सिक्स वोल्ट का एलईडी वाला स्टिक लगा हुआ है तो सिक्स वोल्ट का ही लगाना पड़ेगा। अगर आप थ्री वोल्ट का लगाओगे तो वो नहीं चलेगा। जैसे ही आप लाइन दोगे तो अपने आप डायरेक्टली चलने लग जाएगा या कुछ दिन चलने के बाद वो ख़राब हो जाएगा। इसीलिए आपको जब भी backlight स्टिक को चेंज करना है, उसका वोल्टेज, उसका करंट रेटिंग, उसका एम्पेयर रेटिंग, उसका लोड, ये तीन चार चीज़ आपको चेक करके ही लगाना पड़ेगा, तभी आपका backlight स्टिक ज़्यादा दिन तक चलेंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएंगे। अभी देखिए हमने backlight स्टिक को चेंज करा हूँ, अभी मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ और आप देखिएगा इसका रोशनी पहले से ज़्यादा बेहतर और शार्प नजर आएंगे। उसके साथ ही साथ जब इस टीवी के अंदर कोई पिक्चर चलाएंगे तो पिक्चर भी बहुत ही मस्त दिखाई देंगे। इस तरीके से दोस्तों हम लोग किसी भी टीवी का एलईडी का backlight स्टिक को चेंज करता हूं। तो अगर आपको backlight स्टिक को लेना है तो आप हमारे ऑफलाइन दुकान आ सकते हो। ऑनलाइन पे अभी हमारा कोई भी सर्विस नहीं है backlight स्टिक को लेकर। तो मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आपको वीडियो बहुत ही पसंद आए। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को लेकर अगर आपके मन में किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है नीचे कमेंट करके बताइएगा। आपके कमेंट का रिप्लाई बहुत ही जल्द किया जाएगा। अगर हो सके तो आपके कमेंट के ऊपर एक वीडियो भी बना दिया जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.